शिमला की सुरम्य पहाडियों की सैर के बाद, अब हम लोग पहुँचे हैं मनाली, मनाली के माता हिडिमब मंदीर के सीडियों पर मैं यह खडा, इस मंदीर की दर्शन का भिलाशी, और जैसा की सभी जानते हैं कि इस मंदीर की अपनी एहतिहसिक और पारणिक दोनों किसम की मा इस मंदिर में ही उतकिन एक टांकरी लिपी के अभिलेक से पता चलता है कि इस मंदिर की स्थापना 15-13 इसवी में कुलू के महराज राजा बहादूर शिंगे द्वारा की गई थी ये पैगोडा स्टाइल का मंदिर अपने आप में कई तरह की काश्ट शिल्पी और पुरातात इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसकी शैली पैगोडा स्टाइल है इसकी जो शैतीर है उसके उपर नवग्रहों का उलेख उतकिर्ण हमें दिखाई देता है माता पारवती उमा शिव शंकर और उपर बहुत शैली के भी कुछ उतकिर्ण अंकन है साथ में हम लो महाभरत काल में पांडवों में भीम की मुलाकात हिडिम राक्षस से होती है और हिडिमबा नाम के राक्षसी से होती है हिडिमबा और भीम के बीच में प्रेम संबंद स्थापित होते हैं जिसे हिडिम पसंद नहीं करता है और दोनों की बीच में युद्ध होता है और जिस अग्यातवास का समय था पांडवों के लिए इसलिए अग्यातवास में रहने के लिए ऐसी व्यवस्था ऐसी शर्थ माता कुंती ने रखी थी और प्रमुक प्रसंग में हम लोग देखते हैं कि कर्ण युद्ध के एकड़न बहुत ही एक महत्कुंद पल पे जब अपना कवच कुंडल और अमोग असर बचा कर रखे वूए हैं अर्जून को मारने के लिए लेकिन कृष्ण ऐसी गुद्धी का प्रयोग करते हैं कि युद्धों में घड़ोतकच को उतारते हैं और घड़ोतकच पांड़ों क कोरणों की सेना का विनाश विनाश कर ड़ते अर बेven million के लिए खरद ध करण जो कि भश्न्य वर्जान के बाद महरतकाल में महारत्यूध में सेनापती उनको अपने समया प्रयोग करना पड़ता आक और But 2000 के बाद same वक्तिया नहीं बचती कि वो अब निश्चित रूप से अर्जुन की का वद कर सकें। और फिर जब कालंतर में युद्ध होता है उस युद्ध में अर्जुन को विजय मिलती है और कर्ण की का निधन हो जाता है। और अगर इस जगह की पूरी अगर आप टॉपोग्राफी को जोग्राफी को देखें तो ये पूरा का पूरा मंदिर देवदार के घने जंगलों के बीच बसा हुआ है। बाद में विहंगमडी माल नामक राजा को गद्धी पर वैठाती हैं कुल्लू के और आज भी कुल्लू का राजवंग्ष कुल्लू की जो महान प्रसिद दशेहरा है। उससे पहले उसकी शुरुवात में हिडिमा माता का स्वागत और उनके द्वारा ही इसका उद्धाटन एक प्रकार से सिंबॉलिक तरीके से प्रतिकात्मत तरीके से करवाया जाता है। और कुल्लू के राजवंग्ष के लोग अभी भी इन्हें दादी की रूप में, दादी हिडिमा की रूप में मानते हैं। आप फिर से देख सकते हैं देवदार की ये घनेवन जिनके बीच में ये सुंदर सुरम में मंदिर और आप देख सकते हैं सेलानियों की भीड अभी ये सिर्फ दस माई का दिन है और अभी स्कूल्स बंद नहीं हुए हैं फिर भी इतनी भीड है और ये अपने आप में एक घ्रष्थ निरμित ये मंदिर जिसमें बहुत सारे ऐसे सिंबल्स हैं प्रतीक हैं जो हमारे धर्म के उस विचार को एकतर से परिपुष्ट करते हैं स्थापित करते हैं कि हमारे देश में हमारे संस्कृती में, किसी भी रूप में, मानव, नर्व, किनर, गंधर्व, नाग, राक्षस, किसी के भी, किसी भी रूप की पूजा की जा सकती है, उसमें अगर सात्विक गुणों का वास हो तो, यानि कि पैंथीजिम का इससे सुन्दर एक्जामपल, इससे सुन्दर उधारन, भी दुनिया में नहीं मिलेगा, और आज रिडिमबा माता के चरणों में, मैंने अपने प्रणाम अर्पित किया, और इस मंदिर में आने का जो मुझे स्वभागी मिला, उसके लिए इश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी से अनुरोध रहेगा, कि जब भी मनाल इस मंदिर की सैर, इस मंदिर में जरूर माता टेकने आए और माता से अशिरवाद में, एक बार फिर इस वीडियो को खत्म करने से पहले हमें आपको इन देवदार के जंगलों को इन देवदार की उचे पेडों को द्यात्यकार पेडों को दिखाना चाहूंगा, और इस मंदिर का एक बड़ा हिस्सा लपड़ी से बना हुआ है, और पैगोडा स्टाइल का मंदिर है, एक तरह से इसमें बुद्धिस्ट इंफ्लूएंस भी हमें नजर आता है, तो इस प्रकार से ये एक तरह से एकलेक्टिक अर्किटेक्ट्चरल स्टाइल का एक जवदस नमोना है, इसी के साथ आज के लिए इतना ही धन्यवाद